किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan चैनल में। किसान साथियों, जब से हमने अमरूद की कटिंग और बहारनियंत्रण की वीडियो डाली है तब से मुझे बहुत फ़ोन आते हैं। जहां तक भी मेरे से संभव हो सका मैंने ये समझाने की कोशिश की कि आपको अपने अमरूदों की कटिंग क्यों करनी चाहिए और किस प्रकार करनी चाहिए। लेकिन कुछ लोग मुझे फ़ोटो भेजते हैं और वीडियो भेजते हैं और मुझे देखकर थोड़ा दुख भी होता है कि बड़े-बड़े पेड़ों की कटिंग सही प्रकार से नहीं हो रही या छोटों की कटिंग भी गलत हो रही है। तो मैंने एक ये निश्चय किया है कि काफ़ी दिनों से मैं कुछ लिटरेचर पढ़ रहा था, इस पर अनुसंधान प्रपत्र जो होते हैं उनको पढ़ रहा था और इसमें एक मुझे बहुत अच्छा रिव्यू पेपर मिला है और उसमें बहुत अच्छी तरीके से समझाया गया है, जिसे मैं आप लोगों के साथ साझा कर रहा हूँ। किसान साथियों, मेरा उद्देश्य दो से तीन वीडियो में आपको बहारनियंत्रण क्या होता है, इसकी क्यों ज़रूरत होती है और इसको हम प्रयोग किस प्रकार करते हैं और इसमें जो मुख्य गतिविधियां होती हैं वो क्या-क्या होती हैं, जैसे कि प्रूनिंग यानी कटिंग कैसे होती है, कितने प्रकार की होती है, कटिंग में क्या सावधानी रखें, थोड़ी हम इन बातों की चर्चा करेंगे। आज मैं आपको बड़े साधारण तरीके से ये समझाने की कोशिश करूंगा कि बहारनियंत्रण क्या है। साथियों, सबको पता है कि अमरूद में मुख्यतः उत्तर भारत में दो फसल आती है। एक आती है अम्बे बहार, जिसके फल हमें जुलाई अगस्त में मिलते हैं और फूल इस पर लगते हैं मार्च अप्रैल में। दूसरी आती है मृग बहार, जिसके फूल लगते हैं जुलाई अगस्त में और हमें इसके फल मिलते हैं सर्दियों में, यानी कि नवंबर के अंत से लेकर फरवरी के मध्य तक हमें मिलते हैं। ये दो मुख्य बहार आती है। अब किसान साथियों, ये प्राकृतिक है कि अमरूद में दो बार फल आएंगे। अगर हम इसमें कुछ बदलाव कर दें तो उसे बहारनियंत्रण कहते हैं। अर्थात अगर हम एक फसल को रोककर और दूसरी फसल ले लें तो इसे बहारनियंत्रण कहा जाता है। इसे मैं एक उदाहरण के रूप में समझाता हूं। हमारी फसल हुई बरसात की।
हमें बरसात की फसल नहीं चाहिए, अधिकतर किसान नहीं लेते हैं, और हमें सर्दियों की फसल चाहिए। तो क्या कोई विधि है कि जो आप इसके फूल और इसके फल न आने दें? जो ये बदलाव आप करते हैं इसी को बहारनियंत्रण कहते हैं। यानी प्रकृति ने जो हमें फूल और फल दिए हैं उनमें हम अपनी इच्छा अनुसार फसल लेने के लिए जो बदलाव करते हैं उसे बहारनियंत्रण कहते हैं। अब किसान साथियों, एक बड़ी अच्छी कहावत है कि आवश्यकता आविष्कार की जननी होती है। अब हमें ये तो पता चल गया कि भाई हम बहारनियंत्रण करते हैं। अब थोड़ा ये भी देखिए कि ये कैसे पता चला। किसान साथियों, अमरूद है उसमें हमेशा नई शाखाओं पर ही अमरूद आता है। बस इसी चीज को बिंदु बनाया वैज्ञानिकों ने और इस पर अपना अनुसंधान शुरू किया। उन्होंने कहा कि क्या हम अगर नए कल्ले आने ही न दे तो बहारनियंत्रण हो जाएगा। तो उन्होंने ढूंढा कि इसे हम कितनी प्रकार से कर सकते हैं। किसान साथियों, ये जो बहारनियंत्रण का सिद्धांत है ये इस बात पर आधारित है कि अमरूद के फल हमेशा नई शाखाओं पर ही लगते हैं। अगर आपने कटिंग नहीं की तो दो काम होंगे, और तो या तो कुछ नई शाखाएं पुरानी शाखाओं पर निकलेंगी या जो पुरानी शाखाएं छोड़ी हैं वो आगे से बढ़ना शुरू होंगी, और जो भी नई शाखाएं निकलेंगी हमेशा फलन उन्हीं पर आएगा। तो जो पुरानी शाखाएं हो गई उन पर कभी फलन नहीं आएगा और आपका बिना मतलब के पेड़ बहुत बढ़ता चला जाएगा। अब किसान साथियों, हमें ये पता करना है कि इसको हम करें कैसे, क्या तरीके हैं इसके। किसान साथियों, इसके चार तरीके हैं, जिनमें से पहला है वाटर स्ट्रेस, यानी कि पानी रोककर ताव देना। अब ये क्रिया कैसे होती है मैं ये समझाता हूं आपको। जैसे हमने सर्दियों की फसल फरवरी के मध्य तक ले ली, तो फरवरी से आप पानी बंद कर दीजिए। जब पानी बंद कर देंगे आप, और आपको अप्रैल के अंत या लगभग 25 अप्रैल तक पानी बंद रखना है, और पौधे के चारों ओर गुड़ाई कर दीजिए। जब गुड़ाई कर देंगे उसकी जड़ें कट जाएंगी जो भोजन लेती हैं, और पानी नहीं देंगे तो पौधा अपनी सुसुप्ता अवस्था में चला जाता है और वो कोई भी कार्य करना बंद कर देता है। जब उसे पानी नहीं मिलेगा, कोई भोजन नहीं मिलेगा, तो जो उसके पास भोजन है उसको वो संग्रहित रखेगा और उसकी पत्तियां गिरने लगेंगी। ये हुआ पहला कार्य।
दूसरा हुआ कि कटिंग। किसान साथियों, अगर आपके वर्षा ऋतु के किसी कारण से आपके कल्ले निकल भी गए तो हमें इनको तोड़कर, इन कल्लों की कटिंग कर कर भी हम फलन को रोक सकते हैं। अभी मैं इस विषय पर नहीं जाऊंगा कि इन कल्लों की कटिंग किस प्रकार करनी है और कैसे करनी है, इसका पूरा जो डिटेल है जो उसे मैं विस्तार से अगली वीडियो में समझाऊंगा। अभी सिर्फ इतना समझिए कि इसे कंट्रोल करने की कितनी विधियां हैं, यानी बहारनियंत्रण की कितनी विधियां हैं। किसान साथियों, तीसरा आता है खाद प्रबंधन। किसान साथियों, जितनी जल्दी आप खाद देंगे उतनी जल्दी ही पौधे को अधिक भोजन मिलेगा और वो काम करना शुरू करेगा। अगर नाइट्रोजन देंगे तो वानस्पतिक वृद्धि होती है, यानी कि उसमें पत्ते बहुत तेजी से निकलते हैं, कल्ले बहुत तेजी से निकलते हैं, और जितनी तेजी से निकलेंगे उतनी तेजी से फलन आएगा। और अधिक पत्तियां या ये जो उसकी वृद्धि होने से हमारे फलन पर प्रभाव पड़ता है। तो हमें ये भी ध्यान रखना है, ये भी एक बिंदु रखना है कि आपको इसका खाद प्रबंधन किस समय करना है। खाद प्रबंधन कर भी रोक सकते हैं। किसान साथियों, आपको याद होगा कि मैंने अपनी कटिंग की वीडियो में बार-बार ये कहा है कि अभी आपको खाद नहीं देना है। खाद हम कब देंगे? बारिश के समय, जब पहली बारिश होगी तब देंगे। इसकी भी चर्चा हम अगली वीडियो में करेंगे। किसान साथियों, जो चौथा और अंतिम है वो है, उसे बोलते हैं डीफॉइलेशन, यानी पत्तों का पतझड़ करना। इसे डी ब्लॉसमिंग भी बोलते हैं। डी ब्लॉसमिंग क्या होता है कि यानी आपके सारे फूलों का गिराना। अब किसान साथियों, इसके दो तरीके हैं। एक तरीका मैंने बताया था कि आप हाथ से कलियां तोड़ दीजिए, जितनी भी कलियां। अब मान लीजिए आपके पास 50-100 पेड़ हैं, तब तो ये निश्चित हो जाता है कि आप इसको तोड़ सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास 1000 पौधे हैं या 1500 पौधे हैं या 500 हैं या हाई डेंसिटी के पौधे हैं तो आपको बहुत मुश्किल होगा। उसमें रासायनिक वस्तुओं का प्रयोग किया जाता है, जो हमारे केमिकल्स होते हैं उनका प्रयोग करते हैं। जैसे उनमें से यूरिया एक है, जैसे उसमें से पोटेशियम आयोडाइड एक है, जैसे उसमें से टू फोर डी एक है, जैसे उसमें से एन ए ए एक, अ, केमिकल होता है वो एक है। तो हमने सबसे साधारण, और ये बहुत अनुसंधानों में कहा गया कि अगर आप 15 से 20% यूरिया का करते हैं स्प्रे तो आपकी सारी कलियां गिर जाती हैं। आप ये भी कर सकते हैं। किसान साथियों, आज मैंने आपको ये समझाने की कोशिश करी है कि बहारनियंत्रण क्या है। एक बार फिर सारांश में मैं बताने की कोशिश करता हूं कि प्रकृति हमें अपने हिसाब से फूल और फलन देती है।
अगर हम प्रकृति के फल देने में कुछ बदलाव कर सकते हैं तो उसे बहारनियंत्रण कहते हैं। बहारनियंत्रण हमने बताया है कि हम चार तरीके से कर सकते हैं। पहला है वाटर स्ट्रेस मैनेजमेंट, यानी कि पानी रोककर प्रबंधन करना, यानी कि ताव देना। दूसरा है कि हम उसकी प्रूनिंग करें या जो नए कल्ले निकले हैं उनकी कटिंग छटिंग करें। तीसरा है कि हम खाद प्रबंधन उचित समय पर करें। और चौथा है कि हम रसायनों का उपयोग करें पत्तियां गिराने में और पत्ते गिराने में। तो किसान साथियों, ये थी मेरी पहली प्रस्तुति बहारनियंत्रण में। अगली वीडियो का इंतज़ार कीजिए और मुझे ये भी बताइए कि इस वीडियो से क्या आपको कुछ सीखने को मिला। इससे मेरा उत्साहवर्धन होगा और मुझे ये पता लगेगा कि क्या आपको दूसरी वीडियो की आवश्यकता है या नहीं है। इसी के साथ विदा लेता हूँ। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।